दोस्तों, साउथ इंडस्ट्री के सुपरस्टार प्रभास इन दिनों अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म salaar को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं। प्रभास की फिल्म दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर इतिहास रच रही है। दुनिया भर में प्रभास का बोलबाला साफ दिखाई दे रहा है। फिल्म की कहानी और एक्शन सीन्स दर्शकों का दिल जीत रहे हैं। वहीं बॉलीवुड के सुपरस्टार Shahrukh khan की फिल्म dunki भी बॉक्स ऑफिस पर 21 दिसंबर को रिलीज हुई थी। उसी के अगले दिन साउथ एक्टर प्रभास की स्टारर मूवी salaar भी सिनेमाघरों में रिलीज की गई। रिलीज के बाद से ही दोनों फिल्मों में जबरदस्त टक्कर देखने को मिल रही थी। वहीं dunki ने जहां बॉक्स ऑफिस पर 29 करोड़ रुपए के साथ अच्छी शुरुआत की थी, वहीं दूसरी ओर salaar movie ने भी 90 करोड़ रुपए की ओपनिंग के साथ शुरुआत कर नया रिकॉर्ड बनाया। फिलहाल दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Shahrukh khan की मूवी dunki और प्रभास की मूवी salaar के box office collection के बारे में। आखिर कमाई के मामले में इन दोनों मूवी में से कौन सी मूवी आगे चल रही है और इन मूवीज ने अभी तक दुनिया भर से कितने रुपए की कमाई कर ली है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप Shahrukh khan या फिर प्रभास को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Shahrukh khan की मूवी dunki के बारे में। Shahrukh khan और उनके फैंस दोनों के बीच काफी तगड़ा कनेक्शन है। किंग खान की फिल्मों के लिए उनके चाहने वालों की दीवानगी देखने लायक होती है। dunki movie को अभी तक जिसने भी देखा है वह Shahrukh khan की एक्टिंग को देख भावुक हो गया है। राजकुमार हिरानी और Shahrukh khan की जोड़ी ने फैंस का दिल जीत लिया है। हालांकि पठान और जवान के मुकाबले कमर्शियल तौर पर dunki movie उतनी कामयाब साबित नहीं हो पा रही, लेकिन इस फिल्म की तारीफ हर कोई कर रहा है। इमोशन, कॉमेडी और फिल्म की स्टोरी ने लोगों के दिलों को छू लिया। अगर बात करें dunki movie के box office collection के बारे में तो इस मूवी को अब सिनेमा घरों में रिलीज हुए 14 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। अगर बात करें इस मूवी के पहले दिन के कलेक्शन के बारे में तो इस मूवी ने अपने पहले दिन इंडिया से 29 करोड़ 20 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। और अगर बात करें दुनिया भर की कमाई के बारे में तो dunki movie ने अपने पहले दिन दुनिया भर से 58 करोड़ रुपए की कमाई की थी। इसी तरह dunki movie ने अपने दूसरे दिन 20 करोड़ 12 लाख रुपए की कमाई की, तीसरे दिन 25 करोड़ 61 लाख रुपए, चौथे दिन 30 करोड़ 70 लाख रुपए, पांचवें दिन 24 करोड़ 32 लाख रुपए, छठे दिन 11 करोड़ 56 लाख रुपए, सातवें दिन 10 करोड़ 50 लाख रुपए, वहीं आठवें दिन 8 करोड़ 21 लाख रुपए की कमाई की। इस तरह dunki movie ने अपने पहले सप्ताह में 160 करोड़ 22 लाख रुपए की कमाई कर ली थी। अब dunki movie को सिनेमाघरों में रिलीज हुए 14 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। अगर बात करें इस मूवी के 14वें दिन के कलेक्शन के बारे में तो इस मूवी ने आज 3 करोड़ 30 लाख रुपए की कमाई की है। अब dunki movie का टोटल इंडिया नेट कलेक्शन 302 करोड़ 92 लाख रुपए हो चुका है। वहीं इस मूवी ने अभी तक दुनिया भर से 400 करोड़ 75 लाख रुपए की कमाई कर ली है। अब बात करते हैं प्रभास की मूवी salaar के बारे में। प्रभास की फिल्म 600 करोड़ के क्लब में शामिल होने प्रभास की फिल्म 600 करोड़ के क्लब में शामिल होने के साथ इतिहास रच दिया। दरअसल प्रभास साउथ इंडस्ट्री के वो स्टार बन गए हैं जिनकी तीन फिल्में 600 करोड़ के क्लब में शामिल हुई हैं। इस लिस्ट में पहले नंबर पर बाहुबली, जिसने दुनिया भर से 650 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था।
जबकि दूसरे नंबर पर बाहुबली टू है, जिसने एक हज़ार सात सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का दमदार कलेक्शन किया था। वहीं अब salaar भी 600 करोड़ रुपए के क्लब में शामिल हो गई है। केजीएफ फेम डायरेक्टर प्रशांत नील के निर्देशन में बनी फ़िल्म salaar के साथ प्रभास ने ऐतिहासिक कमबैक किया है। आपको बता दें कि बाहुबली टू के बाद प्रभास की कोई भी फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर खास प्रदर्शन नहीं कर पाई। साल 2023 में रिलीज़ हुई फ़िल्म आदि पुरुष बॉक्स ऑफ़िस पर सुपर फ्लॉप साबित हुई थी। ऐसे में प्रभास की फ़िल्म को लेकर उनके फैंस काफ़ी उम्मीद लगाए थे। खास बात यह है कि प्रभास की फ़िल्म salaar दर्शकों को खूब पसंद आ रही है। ऐसे में कह सकते हैं कि प्रभास ने salaar के साथ ऐतिहासिक कमबैक किया है। अगर बात करें salaar movie के box office collection के बारे में तो इस मूवी को अब सिनेमा घरों में रिलीज़ हुए तेरह दिन कंप्लीट हो चुके हैं। इस मूवी ने अपने पहले दिन इंडिया से टोटल नब्बे करोड़ सत्तर लाख रुपए की कमाई की थी। वहीं इस मूवी ने दुनिया भर में पहले दिन एक सौ अट्ठावन करोड़ दस लाख रुपए की कमाई की थी। वहीं अगर बात करें इस मूवी के अब तक के कलेक्शन के बारे में, वहीं अगर बात करें salaar movie के अब तक के कलेक्शन के बारे में तो salaar movie ने अपने दूसरे दिन छप्पन करोड़ पैंतीस लाख रुपए की कमाई की, तीसरे दिन बासठ करोड़ पांच लाख रुपए, चौथे दिन छियालीस करोड़ तीस लाख रुपए, पांचवें दिन चौबीस करोड़ नब्बे लाख रुपए, छठे दिन पंद्रह करोड़ साठ लाख रुपए, सातवें दिन बारह करोड़ दस लाख रुपए। वहीं इस तरह इस मूवी ने अपने पहले सप्ताह में तीन सौ आठ करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया था। वहीं अब salaar movie को सिनेमा घरों में रिलीज़ हुए तेरह दिन कंप्लीट हो चुके हैं। इस मूवी ने अपने तेरहवें दिन तीन करोड़ पैंतीस लाख रुपए का कलेक्शन किया है। अगर बात करें salaar movie के टोटल कलेक्शन के बारे में, अगर बात करें salaar movie के टोटल कलेक्शन के बारे में तो salaar movie का टोटल इंडिया नेट कलेक्शन तीन सौ तिहत्तर करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए। वहीं इस मूवी ने अभी तक दुनिया भर से पाँच सौ पैंसठ करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ।